नमस्कार, मैं advocate vikas yadav एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका एक नई वीडियो में। देखिए, अगर आपने अपना मन बना लिया है llb करने का, या अभी आप llb कर रहे हो, या आप llb कर चुके हो, इन तीनों ही कंडीशन में आपने एक चीज़ हमेशा फील करी होगी कि आपके फैमिली वाले, अगर आप फर्स्ट जनरेशन लॉयर हो तो बहुत सी फैमिली सपोर्ट नहीं करती है llb को, वकालत को सपोर्ट नहीं करती है, ये इस प्रोफेशन के पक्ष में है ही नहीं। वो नहीं चाहते कि भाई हमारा बच्चा वकील बने या इस प्रोफेशन में आए या फिर ये डिग्री करे। उनके अकॉर्डिंग बस एक ही बात है, जो कुछ नहीं करते ना वही llb करते हैं। और देखिए, ये प्रोफेशन आज के टाइम में मैं बता रहा हूँ, पहले टाइम में चलो मान लेते हैं कि भाई डॉक्टर, इंजीनियर, आपके सी ए, सी एस हो गए, बैंकर हो गए, एन डी ए वगैरह हो गया, लेफ्टिनेंट हो गया, ये थे चलन में, अभी भी चलन में है, कोई इसमें इशू है नहीं। लेकिन आप यकीन मानिए आज के टाइम में बहुत अच्छे अच्छे बच्चे इस प्रोफेशन में आ रहे हैं और वो अपना बेस्ट दे रहे हैं क्योंकि उनका इंटरेस्ट है और सोसाइटी को भी नीड है। अगर एक समाज में अच्छे वकील होंगे तो उस समाज की तरक्की बहुत अच्छे से होगी, लोगों के साथ अन्याय नहीं होगा। जो गवर्नमेंट हो रही है वो आपको पागल नहीं बनाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट को आपके कोई भी स्कीम्स है, कोई भी उनकी पॉलिसीज़ है, उनको काउंटर करने के लिए जुडिशरी में अच्छे लोग होने बहुत ज़रूरी हैं। अगर जुडिशरी में अच्छे लोग आएंगे तभी हम गवर्नमेंट की जो भी बेकार पॉलिसीज़ होती हैं उनको काउंटर कर पाएंगे और इसीलिए किसी देश की अच्छे से तरक्की हो पाएगी। तो ये प्रोफेशन बहुत ही अच्छा प्रोफेशन है। अगर आपके बच्चे का इंटरेस्ट है तो प्लीज़ आप उसको सपोर्ट करिए, ठीक है। ये अगर वीडियो अगर आप देख रहे हो, एज ए स्टूडेंट देख रहे हो, तो प्लीज़ अपने पेरेंट्स को शेयर करिए, और अगर पेरेंट्स देख रहे हैं तो प्लीज़ थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करिए कि मैं इस वीडियो में क्या आपको समझाने की कोशिश करने वाला हूँ। मेरा थोड़ा इंट्रोडक्शन है, मैंने LLB faculty of law Delhi University से करी है, उसके बाद मैं अभी दिल्ली हाई कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। और अगर आपको कोई भी बातचीत करनी है तो आप व्हाट्सएप पे नीचे दिए गए नंबर पे आप मेरे से पर्सनली बात कर सकते हैं। देखिए, पेरेंट्स के तौर पे ये कोई गलत नहीं है, हर एक पेरेंट्स की चाह होती है, हर एक पेरेंट की इच्छा होती है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि भाई हर एक पेरेंट यही चाहता है कि उसके बच्चे का प्रोफेशन या जॉब इतने अच्छे फील्ड में हो, इतनी अच्छी उसकी स्कोप हो लाइफ में, उसको आगे चल के कोई दिक्कत ना हो, कल को हम ना रहें तो हमारे बच्चे को परेशानी ना हो। वो यही चाहते हैं कि जिस प्रोफेशन में जॉब में हमारा बच्चा जा रहा है उसमें उसकी सोसाइटी में रिस्पेक्ट हो। देखिए, रिस्पेक्ट के लिए आदमी मर रहा है आज के टाइम में, ठीक है। अगर आप दिन के चाहे महीने के आप एक दो करोड़ रुपए कमा लो, लेकिन आपकी सोसाइटी में इज्जत बिल्कुल नहीं है, तो वो माना जाता है कि नहीं, ये कोई अच्छी चीज़ नहीं है। हर लोग रिस्पेक्ट के लिए मर रहे हैं। हाँ, कुछ लोग पैसे के लिए भी पीछे भाग रहे हैं, उनके लिए रिस्पेक्ट मैटर नहीं करती, लेकिन मैं एक जनरल रूल बता रहा हूँ कि हर कोई रिस्पेक्ट के लिए मर रहा है, ठीक है। रिस्पेक्ट देखे ऐसी चीज़ है कि पैसे देके कमाई नहीं जा सकती, आपको ये अपने बिहेवियर से, अपने प्रोफेशन से, अपने चाल चलन से, इन सब से ये आपको बनती है और बनाने में काफ़ी टाइम लगता है।
तो वो ये चाहते हैं कि कोई ऐसे प्रोफेशन में हमारा बच्चा कि भाई उसकी सोसाइटी में लोग रिस्पेक्ट करें उसकी जॉब प्रोफेशन की वजह से, है ना, भाई उसकी सैलरी अच्छी हो, इनकम बहुत अच्छी हो, उसको कोई भी जो आज के टाइम में महंगाई बढ़ रही है उससे उसको दिक्कत ना हो, आराम से वो अपना घर खर्चा चलाए और अच्छी एक लाइफस्टाइल जी पाए, अपने लिए भी अपने बच्चों के लिए भी, है ना। वो ये चाहते हैं कि भाई गवर्नमेंट जॉब मिल जाए, चाहे कैसी भी हो, ट्वेल्थ के बाद मिल जाए, ग्रेजुएशन के बाद मिल जाए, ग्रेजुएशन के भी पाँच साल बाद मिल जाए, बस हमारे बच्चे को गवर्नमेंट जॉब मिलेगी तभी उसका फ्यूचर सिक्योर है। प्राइवेट जॉब्स में कोई फ्यूचर नहीं है, इंडिपेंडेंट आप कोई भी प्रोफेशन कर रहे हो उसमें कोई फ्यूचर नहीं है, उनका ये मानना है। बहुत से लोग इसको नहीं भी मानते हैं, लेकिन मैं मोस्टली जनरल रूल बता रहा हूँ आपको। या फिर वो अगर कोई फैमिली बिजनेस कर रहे हैं तो वो यही सलाह देते हैं कि भाई आप हमारे इसी बिजनेस में आ जाइए, क्यों आप और कहीं जा रहे हो, तकलीफ़ उठा रहे हो, क्यों स्ट्रगल कर रहे हो, है ना, इसी में आ जाइए, इसी को आगे बढ़ाइए। और वो मोस्टली यही चाहते हैं, मोस्टली क्या लगभग हर इंसान ये चाहता है कि वो अपने होम स्टेट में रहे, अपने होम टाउन में रहे, आसपास क्या जो उसका जहाँ पे उसने अपना पूरा जीवन बिताया, जहाँ से उसने पूरी एजुकेशन ली है, वहीं वो उसके आसपास अपना कोई जॉब या प्रोफेशन करे तो उसको अच्छा फील होता है। वहाँ का इन्वायरमेंट, क्लाइमेट सब कुछ वो सोचता है कि हाँ मैं इसी जगह पे रहूँ। अब नॉर्थ इंडिया वाला बच्चा साउथ इंडिया में जाने की अगर उसको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं हो रही है पैसों की, तो उससे पहले वो नहीं जाएगा ना। इसीलिए ये एक आपका इन्वायरमेंट भी मैटर करता है कि भैया आप कहाँ पे जॉब करना चाह रहे हो, प्रोफेशन कहाँ पे करना चाह रहे हो अपना कंटिन्यू। वो ये चाहते हैं कि भाई हमारे बच्चे का चलो ठीक है, रिस्पेक्ट भी है, इनकम भी है, बहुत अच्छा पैसा कमा रहा है, बढ़िया जगह में भी रह रहा है, लेकिन अब वो ये चाहते हैं कि भाई उसका बड़े बड़े लोगों से उठना बैठना भी हो, है ना, बड़े बड़े लोगों से M L A, M Ps वगैरह जो होते हैं, I S, I P S bureaucrats होते हैं, उसके साथ भी उसकी जानकारी हो तो वो प्राउड फील करते हैं कि हाँ भाई अब हमारे बच्चे के साथ अन्याय नहीं हो पाएगा, इसको कोई भी दिक्कत आएगी तो ये इनसे अपने दोस्तों से बातचीत करके अपना मामला निपटा लेगा। ऐसा उनका मानना है और ये गलत नहीं है, ठीक है, हर कोई पेरेंट्स यही चाहता है। लेकिन अब धीरे धीरे सोच बदल रही है। आप थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए कि जो ये वाला प्रोफेशन है ना, LLB वाला प्रोफेशन, इसके अंदर मतलब आप सोच नहीं सकते कि कितने आपको फैसिलिटीज़ और कितने आपकी रिस्पेक्ट आपको मिलने वाली है। आप मोस्टली पेरेंट्स क्या करते हैं, ट्वेल्थ के बाद अगर उनका बच्चा ट्वेल्थ के साथ साथ या ट्वेल्थ के बाद कोई भी बच्चा बोलता है कि भाई मुझे इस फील्ड में जाना है, तो वो बच्चे की तो चलो बात की बात है, वो इमोशनली उनको फोर्स्ड करते हैं पेरेंट्स कि नहीं भाई आप ये ले लीजिए, आपको अभी समझ नहीं है, आप अभी छोटे हो, हमने तुमसे ज़्यादा दुनिया देखी है और देखो फलाने के बच्चे ने ये लिया था उसका क्या हाल हो गया। तो वो यही ऑप्ट करते हैं आपको कि भाई आप डॉक्टर लाइन में आ जाइए, एमबीबीएस करिए, इसमें काफ़ी अच्छी स्कोप है, सारी चीज़ें मिलेंगी आपको, रिस्पेक्ट मिलेंगी, पैसा मिलेगा, है ना।
या फिर आईआईटी से आईआईटी से आप बीटेक कर लीजिए, एनआईटी से कर लीजिए, बहुत और भी अच्छे कॉलेजेस हैं प्राइवेट कॉलेजेस, वहाँ से बीटेक कर लीजिए, आपका फ्यूचर सिक्योर है, किसी बढ़िया मल्टीनेशनल कंपनी में आप लग जाओगे। या फिर आप एनडीए के थ्रू इंडियन आर्मी में जाइए, लेफ्टिनेंट बनिए, या फिर जो एयरफोर्स में एक्स वाई ग्रुप के एग्ज़ाम होते हैं ट्वेल्थ के बाद, वो दे दीजिए आप, नेवी में चले जाइए आप, आपकी एक गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी और आप एक आर्मी ऑफिसर कहलाओगे, तो ये भी काफ़ी रिस्पेक्टेबल जॉब है। या फिर वो चाहते हैं कि भाई अगर कॉमर्स लाइन में भी अच्छा कर रहे हैं आजकल, सीए बन जाओ, सीएस बन जाओ, बैंकर बन जाओ, एमबीए कर लो, बीबीए बीए के बाद, तो वो चाह रहे हैं कि भाई आप इस फील्ड में आ जाओ। या फिर वो एंड में ये बोलते हैं कि चलो भाई अगर आपको साइंस नहीं चल रही है, कॉमर्स नहीं चल रही है, तो आप एक काम करिए, बीए ले लीजिए, उसके बाद आप आईएएस आईपीएस की तैयारी करना, यूपीएससी की तैयारी करना, स्टेट पीसीएस की तैयारी करना, या फिर बीए एमए करके यूजीसी नेट दे के अपना एक टीचर बन जाना, गवर्नमेंट जॉब कर लेना बी एड करके, और अपना वो भी एक अच्छा प्रोफेशन है। या फिर वो बीएससी एमएससी कराते हैं बच्चे को कि भाई कुछ नहीं तो प्राइवेट कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ाएगा, अच्छा पैसा है। या फिर इनका मैथ वैथ अच्छा होता है बीएससी एमएससी वालों का, तो भाई आप एसएससी वगैरह कर लोगे, गवर्नमेंट जॉब कर लोगे, बीओ बैंक पीओ के एग्ज़ाम दे लोगे ना, रेलवे वगैरह की गवर्नमेंट जॉब के एग्ज़ाम दे लोगे, तो वो इस फील्ड में आपको एक बार सजेस्ट करते हैं। सबसे एंड में नंबर आता है llb का, ठीक है। llb तो क्लाइट के थ्रू होता है, ये तो मोस्टली मैं बता रहा हूँ, बहुत से पेरेंट्स को पता ही नहीं होता है कि भाई llb ट्वेल्थ के बाद भी कर सकते हैं या ग्रेजुएशन के बाद भी कर सकते हैं। हाँ, बच्चे ने बता दिया वो अलग बात है, कुछ पेरेंट्स को पता भी होगा वो अलग बात है, लेकिन ये सबसे एंड में आता है। आप मानिए मेरी इस बात को, बहुत कम पेरेंट्स होते हैं जो बच्चे को बोलते हैं कि नहीं आप वकील बनिए। पता सबको होता है कि वकील होते हैं समाज में, लेकिन वो सजेस्ट नहीं करते हैं कभी भी अपने बच्चे को। और ग्रेजुएशन के बाद तो देखो सीन ऐसा है कि ट्वेल्थ के बाद तो भले ही एक बार पेरेंट्स को कन्विंस करना थोड़ा सा आसान हो जाता है कि चलो भाई ट्वेल्थ के बाद अब मेरी पूरी लाइफ न्यू है, मैं इसी से अपना आने वाला प्रोफेशन और पूरी लाइफ चेंज करना चाहता हूँ। ग्रेजुएशन के बाद अगर आपने llb के लिए बोल दिया तो समझ लीजिए कि बहुत मुश्किल हो जाएगी, घर में लड़ाइयाँ होती हैं घर में, और पापा मम्मी इतना उनका मूड ख़राब हो जाता है ना, आप सोच नहीं सकते कि भाई तूने ग्रेजुएशन किस चीज़ में करी, अब तेरे को वकील बनना है, तीन साल तूने वहाँ वेस्ट कर दिए ग्रेजुएशन में, अब तूने उसके बाद ग्रेजुएशन के बाद किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करी है, दो तीन साल वहाँ निकल गए, यूपीएससी तू कर रहा है इतने साल से निकल नहीं रहा, अब तू llb करेगा तो क्या तेरा फ्यूचर है, कितने टाइम में तू प्रैक्टिस करेगा, कब से तू कमाने लगेगा, कब तेरी शादी होगी, इतने क्वेश्चंस होंगे ना, उनका कोई आंसर नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है। ग्रेजुएशन के बाद तो llb करना सही में मैं बता रहा हूँ, पेरेंट्स को कन्विंस करना किसी महाभारत से कम नहीं है, बहुत मुश्किल टास्क है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए llb जो प्रोफेशन है ना, इसके अंदर जो भी चीज़ें आप एक अपने बच्चे में ट्वेल्थ के बाद किसी प्रोफेशन में जिसको आप जो कराना चाह रहे थे, या ग्रेजुएशन के बाद कोई भी उसको जॉब दिलवाना चाह रहे थे, उससे ज़्यादा ही चीज़ें इस प्रोफेशन में मिलेंगी, कम नहीं मिलेंगी, उससे ज़्यादा ही मिलेंगी, ये मेरी गारंटी है आपको।
रिस्पेक्ट के मामले में मैं बताना चाहूँगा आपको कि जब बंदा या बंदी अपना काला कोट पहन के निकलता है ना, कभी भी आप देख लेना कि पब्लिक में निकलता है ना, तो लोग उसको इज्जत की निगाहों से देखते हैं कि हाँ भाई ये वकील इंसान है, ठीक है, एक बढ़िया प्रोफेशन में है। ये चीज़ आप मानिए या मत मानिए, कोर्ट में तो आपको सारे वकील दिखते होंगे तो आप इतनी चीज़ गौर नहीं करते, लेकिन कभी आप पब्लिक प्लेस में ऐसे देखना रैंडम किसी को सुबह नौ दस बजे अपने कोर्ट के लिए जा रहा है अपने ट्रांसपोर्ट से या पब्लिक व्हीकल से, तो लोगों का आप रिएक्शन देखना एक बार, आप उनकी जो आँखों में जो वो होती है ना, मतलब एक छवि होती है एक इंसान के लिए, वो बहुत ही एक रिस्पेक्टेबल होती है। और ये प्रोफेशन मैं बता रहा हूँ, मतलब आप इसमें ये नहीं कह सकते कि भाई मेरा बच्चा वकील है तो वो कुछ नहीं कर रहा है, है ना। अगर आप किसी को बताओगे कि भाई मेरा बच्चा वकील है तो लोग आपकी भी इज्जत करेंगे, लोग आपको अपने बच्चे के नाम का जो प्रीफिक्स है, एडवोकेट है, उसके नाम से आपकी फैमिली को जाना जाएगा कि भाई फ़लाना मोहल्ले में एडवोकेट की फ़लाने की फैमिली वहाँ रहती है, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी बात है कि भाई आपके प्रीफिक्स की वजह से, बच्चे के प्रीफिक्स की वजह से आपकी फैमिली को जाना जाएगा आज के बाद। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि उनकी कोई कीमत नहीं होती, प्राइसलेस होती हैं। जब भी आपके कोई विक्टिम आपके पास, आपके बच्चे के पास आ रहा है, किसी वकील के पास आ रहा है, तो वो बहुत अपनी आँखों में आस लेके आता है ना, दिल में बहुत उसकी उम्मीदें होती हैं कि भाई मेरे को ये वकील साहब जस्टिस दिलवाएंगे। और यकीन मानिए जब उसको जस्टिस मिलता है ना, और जो उसकी आँखों में खुशी होती है और जो खुशी के आंसू उसकी आँखों में होते हैं, उसकी कोई कीमत नहीं है। और वो इंसान यकीन मानिए आने वाले उसकी सात पीढ़ी तक वो बताएगा कि भाई इस इंसान ने हमारी उस टाइम में मदद करी थी जब ज़माने में इन, कोई भी हमारा रिश्तेदार या कोई भी सोसाइटी में किसी ने हमारी मदद नहीं करी थी, कोई भी हमारे साथ नहीं खड़ा था, तो इस इंसान ने हमारी मदद की और हमें न्याय दिलाया। देखिए ये किसी भी प्रोफेशन में नहीं मिलेगा आपको। llb कोई प्रोफेशन नहीं है, कोई जॉब नहीं है, ये एक नोबल कोज है एक्चुअली में। ये कोई पैसों के लिए नहीं करता है, कोई समाज में कोई हीरो बनने के लिए नहीं करता है, ये वही लोग करते हैं जिनको सोसाइटी को कुछ पे बैक करना है अपना, कि भाई मेरा जन्म हुआ है, अगर मैं सोसाइटी में आया हूँ तो मेरी कुछ जिम्मेवारियाँ हैं कि मेरी जो सोसाइटी के लोग हैं उनको मैं किस तरीके से हेल्प कर सकता हूँ। देखिए मदद सभी कर रहे हैं अपने नेशन को आगे बढ़ाने में, अपनी कंट्री का नाम बढ़ाने में, लेकिन वकालत एक ऐसी चीज़ है कि इसके अंदर एक बहुत ज़्यादा रिस्क के साथ आप अपने इस प्रोफेशन में आ रहे हो, क्योंकि शुरुआत में कोई आपको ज़्यादा इनकम इस प्रोफेशन में नहीं मिलती है। अगर आप लिटिगेशन फील्ड में आओगे तो ज़्यादा इनकम नहीं है, शुरुआत में आप अपना खर्चा चला लेते हो, वो भी एक बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन समय के साथ साथ, एक्सपीरियंस के साथ साथ चार पाँच साल में, पाँच छः साल में आपको एक रिस्पेक्ट मिलने लग जाएगी, धीरे धीरे केसेस बढ़ने लग जाएंगे आपके, और धीरे धीरे आप वो चीज़ देखोगे कि हाँ भाई अब चीज़ें बदल रही हैं और अब चीज़ें पहले से और अच्छी होती जा रही हैं।
इनकम इस प्रोफेशन में कुछ है नहीं, आप ये नहीं कह सकते कि भाई इनकम एक फ़िक्स हो गई, इनकम बढ़ती ही जाएगी समय के साथ साथ, कम नहीं होगी, समय के साथ साथ पैसे बढ़ते जाएंगे। स्काई is the limit. आप यकीन नहीं करोगे, सुप्रीम कोर्ट के कुछ वकील दिन का एक करोड़ भी कमाते हैं। यकीन नहीं करोगे, कुछ वकील केवल दस मिनट कोर्ट में खड़ा होने के लिए भी दो दो तीन तीन लाख रुपए लेते हैं। और बहुत ही आप पैसों के मामलों में बोलो तो मेरे हिसाब से तो कोई ऐसा प्रोफेशन है नहीं इंडिया में कि जो इतनी इनकम आपको दे दे एक डिग्री के बाद और एक टाइम में आप एक्सपीरियंस गेन करने के बाद। डॉक्टर भी आप मान लो सबसे हाईली क्वालिफाइड डॉक्टर है तो वो भी एक करोड़ तो पैसे नहीं लेता होगा ना सर्जरी के, कुछ पैसे लेता है तो वो भी कितने लोगों की टीम में जाके बढ़ता है, है ना, पूरा हॉस्पिटल के स्टाफ में बढ़ता है। लेकिन यहाँ पे आप सोचिए कि एक आदमी के दिमाग से पूरी उसकी मतलब कहानी पलट जाती है केस की। तो बहुत ही पावरफुल पोस्ट है, पैसों के मामले में कोई इसकी लिमिट नहीं है। आप ये नहीं कह सकते कि भाई मेरा बच्चा इतना कमा रहा है, आपका बच्चा बहुत कमाएगा, इस चीज़ की आप टेंशन मत लीजिए। रही बात कि भाई आपको होम टाउन चाहिए, होम स्टेट चाहिए, आप मान लो कोई भी प्रोफेशन में आ रहे हो, कोई भी जॉब कर रहे हो, गवर्नमेंट जॉब कर रहे हो या किसी भी एक और किसी फील्ड में जाके काम कर रहे हो, तो जैसे मान लो आप कॉरपोरेट में आ रहे हो तो कॉरपोरेट की एक पर्टिकुलर जगह है, दिल्ली हो गया, बम्बई हो गया, चेन्नई हो गया, कोलकाता हो गया, पुणे हो गया, हैदराबाद हो गया, है ना, चंडीगढ़ हो गया, तो ये मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं, इन्हीं में आप काम कर सकते हो। लेकिन वकील का ऐसा नहीं है, आपका मन कर रहा है तो आप अपने गांव देहात में चले जाइए वापस, जहाँ से आपका होम टाउन है, गांव में जाके अपने डिस्ट्रिक्ट में प्रैक्टिस करिए। आपका मन कर रहा है किसी बहुत बड़ी मेट्रो सिटी में जाने का तो वहाँ जाके प्रैक्टिस करिए, बम्बई में जाके प्रैक्टिस करिए। बॉलीवुड में इतने कॉन्ट्रैक्ट के काम होते हैं, इतने वकीलों की जरूरत पड़ती है ना, कहीं पे भी जाके आप काम कर सकते हो। अंडमान एंड निकोबार में जाके काम करो, वहाँ का इन्वायरमेंट आपको अच्छा लगता है तो। तो ये वर्क प्लेस की इसमें कोई दिक्कत है नहीं। कनेक्शंस की बात मैं बता दूं आपको, यकीन नहीं करोगे आप कि अगर आपने LLB लगा दिया ना अपने नाम के आगे और पता चल गया कि हाँ भाई ये बंदा लॉ स्टूडेंट है या फिर ये LLB कर रहा है या फिर ये एडवोकेट बन चुका है, तो मैं बता रहा हूँ जितने भी आपके ब्यूरोक्रेट्स हैं या फिर और भी बड़े-बड़े कनेक्शंस होते हैं सोसाइटी में, सभी लोग आपसे बातचीत करना चाहेंगे, आपको सुनना चाहेंगे, आपसे कनेक्शंस बनाना चाहेंगे, ठीक है। क्योंकि हर इंसान की देखिए लाइफ में कोई ना कोई दिक्कत रहती है, बड़े से बड़े इंसान की लाइफ की फैमिली में भी कोई ना कोई दिक्कत होगी, उसको मान लो डाइवोर्स लेना होगा या उसकी कोई फैमिली में ज़मीन का विवाद चल रहा होगा। वकील की नीड हर इंसान को अलग-अलग तौर पे अलग-अलग तरीके से चाहिए ही होती है, ये बात आप मान लीजिए। किसी भी डिपार्टमेंट में चले जाइए आप, सीबीआई में चले जाइए, ईडी में चले जाइए, हर डिपार्टमेंट में एक वकील की, एक्सपर्ट की, एक प्रोफेशनल की एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में डिमांड है। और इसीलिए लोग अपना प्रोफेशन में अपनी स्पेशलाइजेशन कर लेते हैं कि हाँ भाई मैं टैक्स लॉयर हूँ, मैं प्रॉपर्टी लॉयर हूँ, मैं डाइवोर्स लॉयर हूँ, मैं मेंटेनेंस दिलवाता हूँ या फिर मैं मैं मोटर व्हीकल एक्सीडेंट के क्लेम्स दिलवाता हूँ, मैं क्रिमिनल लॉयर हूँ, मैं बेल एक्सपर्ट हूँ, ठीक है, मैं मर्डर एक्सपर्ट हूँ, मैं जो रेप विक्टिम्स हैं उनको कंपेंसेशन दिलाने में एक्सपर्ट हूँ। तो अपनी अपनी स्पेशलाइजेशन बना लेते हो और इनका अपनी अपनी स्पेशलाइजेशन से, अपनी अपनी स्पेशलाइजेशन के लोगों से बहुत जान पहचान होने लग जाती है। इवन मीडिया मीडिया वाले लोग भी एडवोकेट्स को काफ़ी प्रेफरेंस देते हैं। कभी भी कोई उनका बुलेटिन होता है, कोई भी उनको एक राय जाननी होती है, कोई भी उनको अखबार में एक आर्टिकल लिखवाना होता है, तो ये हमेशा एक लॉयर से कंसल्ट करते हैं कि कानून इस बात पे क्या कहता है। और देखिए, साम्राज्य बना रहे हो आप, आप कोई नौकरी नहीं कर रहे, कोई पेशा नहीं है ये, ये एक साम्राज्य बनने जा रहा है। अगर एक बार आपके बच्चे ने इस चीज़ में कदम रख लिया और वो इंडिपेंडेंट प्रैक्टिस करने लग गया तो धीरे-धीरे उसका एक खुद का साम्राज्य बन रहा है। और साम्राज्य बनने में टाइम लगता है, लेकिन हाँ, एक बार साम्राज्य बन जाएगा, एक बार आपके बच्चे ने इस फील्ड में अपनी सक्सेस हासिल कर ली तो आने वाली जनरेशन्स, ठीक है, आने वाली जनरेशन्स बोल रहा हूँ मैं, आपकी इस जो भी प्रोफेशन है उससे उनको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा और उनको लगेगा कि हाँ भाई, हमारा जन्म एक बहुत अच्छी फैमिली में हुआ है। तो मैं बस यही बोलना चाहूँगा कि अपने बच्चे को सपोर्ट करिए। देखिए, बच्चा आपकी बात मान भी लेगा, लेकिन वो किसी भी चीज़ में जाएगा ना तो उतना अच्छे से नहीं दे पाएगा। अगर आपके बच्चे का मन है और अगर बच्चे का मन नहीं भी है और अगर आपको पता है कि हाँ भाई LLB में कुछ फ़ायदे हैं, तो एक बार अपने बच्चे के सामने ये सब चीज़ें रखिए और अगर बच्चे का मन है तो डेफिनेटली आप उसको सपोर्ट कीजिए और उसको इमोशनली ब्लैकमेल ना करें कि भाई हमसे नहीं हो पाएगा, तू हमारे से ऊपर जाके ये कर रहा है, हम इसमें साथ नहीं दे रहे हैं। क्योंकि ये होता है 80 टू 90% केसेस में ऐसा ही होता है कि बच्चे भले ही LLB कर लेते हैं, लेकिन फैमिली का सपोर्ट उनको एंड तक नहीं मिलता है। वो बड़े ही उनके जब भी अपनी फैमिली से मिलते हैं तो बड़े ही उनमें रूखी रूखी सी बातें होती हैं ना, कटाव सा माहौल रहता है। ऐसा नहीं होना चाहिए, नेगेटिव वाइब्स नहीं होनी चाहिए, पॉजिटिव वाइब्स होनी चाहिए। और अपने बच्चों को आप बिल्कुल सपोर्ट करिए। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिए, अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट में कर दीजिए या फिर मेरे पास आप व्हाट्सअप करके पर्सनली बात कर सकते हो। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, देश का ख्याल रखिए। जय हिंद।